अब है अब आपके सामने एससे सीजल 2020 टू के साथ मार्च का टीर टू का मैंच का पेपर डिसकस करने जा रहा हूं और तो आपके सामने आंसर सीट है वह वह मेरी कुछ की है और इसमें आप देखेंगे कि आउट ओट ट्वंटी नाइन पॉस्टन इसके अंदर सही है और एक प्रोसेस रहेगा वह यह रहेगा कि हम लोग पहले पर्टिकुलर को डिसकस करें और उसके बाद उसको भी साथ साथ करें है इसे क्या होगा कि अगर आपको फ्यूचर में उस तरह कोई प्रसंद देखने को मिले तो आप उसको आसानी से बना सकें ठीका तो श्टार्ट करते प्रसंद देखने में काफी जी है और इसको सब को भी बना सकते हैं अचा एक चीज़ आप अप्जय करेंगे कि अगर आपको बेसिक मेहत आती है तो आप इन कुर्शंस को काफी बना सकते हैं और आपको ज़्यादा हार्ड ओर करने जरुत भी है इसमें तो मेरा मानना है कि आप इधर उदर भी टेक्निकेट वजाए अपने बेसिक कंसेप्स पर ज्यादा फोकस करें आज हर एक गवर्मेंट एक्जाम में या किसी भी अप्टीट्यूर की जो बेस्ट एक्जाम है उन सब में बेसिक मेट्स की ज्यादा रिप्वार्मेंट है उसे लिए स्टार्ट क पूचा क्या गया एक्जाए एक्स क्या हो जाएगा शिक्स का स्कॉर्ट थाटीश आप इसे लिए लेकिन यहां पर एक कंसेप्ट आपको बता हूँ अच्छा आपको अगर यह दिया हो एक्स इक्वाल टू स्क्वार्ट ऑफ थाटीश पर एक्स की वैल्यू बताओं गे लेकिन अगर इसी के साथ आपको यह दिया हो हो कि एक्स स्क्वार्ट थाटीश भी हो सकती है और माइनस इक्स भी हो सकती है ऐसा क्यों ऐसा इसलिए क्योंकि अगर आपको यह दे रखाओ एक्स इक्वल टू 6 है और मैं यह बोलो कि 6 का स्क्वाइर क्या होगा तो आप बोलोगे 36 और इसी के साथ में आपको यह बोलोगे 36 लेकिन फस्ट वाले में आपको सीधे भोला गया कि एक्स इक्वल टू स्क्वाइर उट थाटी सिक्स है तो इसकी एक वैलिव आएंगी वह वह प्लस का 6 यहां प्लस मैंज शिक्स नहीं लगा सकते हैं यहां सिक्स जिए आएगा लेकिन अगर एक्स इसक्वाइर इक्वायर त तेन देज और वेस्पेक्टिवली तीन लोग प्यू को निम्हां घूरा है नेरी ने में सब्सक्री दयरे के लिए क्यों एक लिए मिटुलग्र कांप सकते हैं। वह दूसरे दिन काम करते हैं P and Q works on the third day and so on till the work is completed वो क्या रहा है कि पहले दिन P or Q work करेंगे, दूसरे दिन P or R work करेंगे फिर तीसरे दिन P or Q, फिर छोथे दिन P or R ये इसी तरह चलता जाएगा करम जब तक की काम complete ना हो जाए है तो हमसे पूछ रहा है इन how many days the work will be completed, कितने दिन में ये पुरा काम हो जाएगा तो चलिए बात करते हैं इस तरह के question का जो basic concept वो यही है कि आपको ये days दे रखे है, टाइम दे रखे हैं अलग-अलग कि पी ये काम को 5 दिन में कर रहा है, Q 10 दिन में, R 15 तो आपको करना क्या होता है इन तीनों का LCM लेना होता है, 5 10 और 15 इन तीनों का LCM क्या होगा, 30 और देखो ये एक trick नहीं है कि हम इनका LCM ले रहे हैं, ये basic method है जो मैं आपको कभी बताऊंगा, ऐसा क्यों होता है, चलिए तिन भी discuss करते हैं, हम इन तीनों का LCM ले रहते हैं, LCM इनका 30, अब 30 LCM अगर इन तीनों का है, 5 1059 का, तो इस 30 को हम माल लेगे कि ये total work है, इसको क्या माल लेगे, total work है, अचा ठीक है, ये total work है, और ये इसके days है, यानि P जो है, इस 30 work को 5 दिन में कर रहा है, आप मुझे बताए, 30 work 5 दिन में करता है, तो एक दिन में कितना करेगा, 30 by 5, तो आप इसे तरह आर बताओ, 30 work कर रहा है, 15 दिन में, तो एक दिन में कितना करेगा, तो आपको वे 30 divided by 12, दो work का गया, अब ये 6, 3 और 2 क्या है, ये इन तीनों के एक एक दिन के work है, पी एक दिन में 6 work कर रहा, कि वे एक दिन में 3 work कर रहा, आर एक दिन में 2 work कर रहा, और जो एक द सब्सक्राइब 3 P कर रहा 6 Q कर रहा है 3, तो 6 प्लस 3 कितना हो गया 9, P और R मिलके कितना करेंगे, P का 6, R का 2, 6 प्लस 2, 8, P और Q again कितना हो जाएगा यहां पर, 9, हमें total 30 वर्क करना है, अब देखिए, पहले दिन 9 हुआ, दूसरे दिन 8, 17 हो गया, तीसरे दिन कितना हुआ, फिर से 9, 17 प्लस 9, 26 अब भच गया कितना फरक आपके पास, 4 वर्क बच गया 30 में से, अब आप देखिए, प और Q अगर दोमनों मिलके काम करते हैं, एक दिन ने, तो वो 8 वर्क कर रहे हैं, सोरे, प्लस 2 और R मिलके, 8 वर्क कर रहे हैं, लेकिन में वर्क कितना करवाना हो, 4 भर्क कर रहाना है त तो 4 वर्क कितने दिन में करेंगे तो 1 by 8 times 4 तो आपके पास यहां कितना आजाएगा यहां आजाएगा आपके पास 1 by 2 तो यहां पर 4 वर्क करना है यह तीन दिन तो यहां से हो गई 3 days प्लस इन दोनों ने विल्के चार वर्क किया है कितने दिन में हाप ले में तो 3 प्लस 1 by 2 कितना होता है 7 by 2 क्योंकि हम देख रहें यहां पर LCM क्या आएगा 2 2 2 3 6 6 प्लस 1 7 यह हो गया आपके पास 7 by 2 वर्क अप्सन नमबर 4 यह इस क्वेशन का आंसर है चलिए अम आपको इसक इसकी बेसिक अप्रोश बताता हूं ऐसा क्यों होता है एक्च्वली तो देखे मैं इसको मिटाद़ूं यहां पर और हम लोग देख सकते हैं कि अगर हम अपनी डे टुडी लाइफ की बात करें तो वर्क क्या होता है आप बताईए वर्क होता है आपका टोटल वर्क जो होत आप work in a day, total work क्या होगा, total number of day, जिन में आपनी work कंप्रीट किया है, और work in a day, एक दिन में किया गया काम, अब यहां पे यह hour भी हो सकता है, तो यहां पे work in hour भी हो सकता है, ठीक है? डिपेंड करेगा, उससे कुछ फर्क निपडने वाला, तो यह work in a day, जो होता है न, वो होता आपकी efficiency कि आप एक दिन में कितना काम कर रहे हैं यह आपकी efficiency हर एक चीज के अपने एक efficiency होती है और हम मान के चलते हैं कि efficiency ज़ए वह चेंज नहीं होती है इसी लिए तो हम लोग यहां पे ले रहे हैं देखो उसका क्या था पास दिन था ठीक है पहले वाले का पास दिन में कर रहा था हो उसके efficiency हमें नहीं पता इसका मतलब क्या हम इस वर्क को कोई ऐसा नंबर आजूम कर सकते हैं तो पांस दस और पंद्रा तीन का मुल्टीपल होता है मिनिमम नंबर स्मोलेस्ट नंबर जो है कि क्या होगा LCM इसी निए हम वहां फे LCM ले रहे थे तो हमने के बाद के बाद cuma की अपने पास आ गई थी इसी तरह की वेल्यू आ गई थी और यह दरी की आ पर जैसे वर्क को चैंज करोंगी यह बश्तर तो इसलिए हम लोग लेके शॉल करते हैं इस तरह के फॉसंस को आई होप समझ में आया होगा चलिया नेक्स्ट पॉस्ट स्टार्ट करते हैं करते हैं वहाँ करते हैं इसका मतलब क्या है कि टावर देख्या वर्केंश्ट करते हैं अली इसका मतलब क्या है कि टावर से बड़ा होगा इसलिए तो आपको उपर देखना पड़ रहा है यह आपकी बीडिंग है और यह आपका क्या है तावर है यहां से आप जब इस टावर के टॉप को देख रहा है तो आपको एंगल ऑफ एलिवेशन दिया हुआ है कितना 45 डिग्री है चलो दिया हुआ है अंगल ऑफ एलिवेश्न उपे टॉर्प पर सेंटाल टॉ trước दो नीं विडिग्र यहां से आपको एंगल ऑफ एलिवेशन दिया इसका unrest का 16डीई टिग्री यह दे रख्या है और हमें क्या बताना है सब्सक्राइब करते हैं इसका मतलब अगर यह वाली लेंथ अगर मेरे पास एक्स है यहां से तो यह कितनी होगी एक्स होने वाली है क्यों कि यह तो नाइटी डिगर है और यह एंगल भी कितना है इसना प्रकाइब फॉर्टी फाइब हो जाए मुझे यहां लिए रखकाए बना देता है कि अगर देर रखका है 60 degree और सामने वाली side दे रखेंगे, कितनी है, 680 meter plus x और निचे x, 60 degree के लिए सामने वाली side यानी perpendicular दिया हुआ है, और आपको यह base भी दे रखा है, perpendicular और base किस trigonometric ratio में आता है, तो वो आता है 10 में, तो हम 1060 is equal to perpendicular, that is 680 plus x, divide by base कितना है इसका x, 1060 आपको पता होना ची, वो root 3 होता है, और यहां आप लिखनेंगे 680 plus x divided by x, आप इसको cross multiply कर दो, x times root 3 हो जाएगा है, तो मैं यहां पे लिखते था हूँ, x times root 3, जब root 3 x is equal to 680 plus x, आप इस x को दूसरे side ले जाओगे, तो मेरे पास क्या हैगा, root 3 times x minus x is equal to 680 meter, देखे, x common ले minus 1 is equal to 680 meter बचेगा, अब मैं x की वे दो निकाना चाहरा हूँ, 680 divided by root 3 minus 1, अब आपको क्या करना है, देखो, answers के अंदर आपको कहीं भी denominator में नहीं दिख रहा है, कुछ भी, तो आप क्या करोगे, इसका rationalization कर दोगे, rationalization का मतलब क्या है, जो भी irrational number जो नीचे आपको denominator में दि reply कर दो, तो root 3 minus 1 का conjugate होगे, root 3 plus 1, अब मैं यहाँ पर देख सकता हूँ कि उपर क्या आएगा, 680 times root 3 plus 1, और नीचे देखे, a minus b, a plus b, यह क्या होता है, a square minus b square, a square मतलब root 3 का square, वो क्या होता है, 3, root 3 का square 3 minus 1 का square 1, तो यह कितना बनेगा 2, आप 2 से divide कर दो इसको, अब देखे, तो कितना बनेगा 340, और डेकेट में क्या है, आपके पास root 3 plus 1, answer देख सकते है, option number, wait, option number 2, right, root 3, 340 है, यहाँ पे, क्या हुआ है, इसके अंदर, 340, 3 plus 1 यहाँ था, यह 680 था, इसमें क्या हो है, from the foot of the same building is 60 degree, what is the height of the tower, अच्छा ठीक है, शरी, यह तो X की value आई अपने पास, यह तो हमारे पास X की value आई है, लेकिन हमें value पिस की निकालना है, टावर की, टावर की value आती, X plus 680, तो हम यहाँ पे रख देंगे X की value, और X plus 680 निकाल सकते है, 340 times root 3 plus 1, और यहाँ पे यह कितना है, 680, 680 का मतलब 2 times 340, 340 आपको comment दिख रहा है, उसको बाहर ले लो, यहाँ पे कौन बचेगा, से root 3 plus 1 और 2 यहाँ पे है, यह बन गयाती है, तो यह answer आ गया, 340 times root 3 plus 3, answer option number 2, तो देखें, यह तो इस question का solution था, लेकिन अब मैं आपको इस से related कुछ concept बता देता हूं, कि इस तरह के question से आप और क्या concept शेख सकते हैं, देखें, दो तरह के angle आपको जा मिली दिये जाते हैं, एक होता है angle of elevation, एक होता है angle of depression, आप ऐसे समझेए elevation, और दूसरा होता है depression, depression में आदमी क्या होता है, एकदम निरास होता है, वह एकदम चेरा जुका के बैठा होता है, तो जब भी angle of depression देना, तो इसका मतलब आपको नीचे देखना पड़ रहा है, जब भी आप किसी चीज को नीचे देखोगे, अपनी गर्दन जुका के, तो वहां पे आप angle of depression बना रहे हो, और अगर आप अपनी गर्दन उपर उठा के किसी चीज को देख रहे हो, तो उसके लिए आप angle of elevation बना रहे हो, ठीक है, जैसे माल लीजे, कि यहां पे एक building है, और यहां पे कुछ रखा हो है, तो मैं इस building के उपर से अगर इसको देखना, जो भी यहां पे कुछ भी रखा ह तो मुझे नीचे देखना पड़ेगा, इसका मतलब ना horizontal से जितना नीचे देखना हो, वो angle of depression है, अचा angle of depression है यहां, यह इस angle के equal भी हो जाता है, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि यह भी line horizontal है, और यह भी line horizontal है, दोनों parallel हैं दूसरे के, तो alternate interior angle equal हो जाते हैं, लेकिन यह actual angle of depression ह यह होता है, angle of elevation में क्या है, कि अगर आप जमीन पर खड़े हो, यहां से किसी article को जो कि कुछ height पर है देख रहे हो, तो आपको अपनी गर्दन उपर उठाने पड़ेगी, वो होता है, angle of elevation, ठीक है, एक होता है, इसमें line of sight, line of sight क्या होती है, line of sight होती है, कि जिस line में आप दे है, यहां पर यह line of sight है, और इस तरह के questions कुछ आएंगे, तो हम इनको discuss करते हैंगे, अचा एक चीज और ध्यान रखना, आपको 1030, 1060, sin30, sin60, and 40 degree के भी, सारी trigonometric ratio जो है, वो याद होने चिए, 30, 60, और 45 degree, इती होती है, चले तो स्टार्ट करते हैं, next one, fourth question, fourth question में क्या बोल रहा है, the largest three digit number that gives the same remainder when, same remainder two, when divided by three or five, तेकि इस तरह के questions को या तो आप option से, exam में आपके लिए बैठर होगा, आप option से कर क्या, option से कैसे, कि वो three और five दोनुं से divide करने पे, remainder two आना चीए, मतलब हमें जो number मिलेगा न, वो, number जो होगा, वो LCM of three, five और उसमें दो add करके मिलेगा, ठीक है, कोई भी number, ऐसा number जिसको three और five दोनुं से divide करने पे remainder दो बचता है, तो पहले इन दोनुंका LCM निकालो, इनका LCM कितना है, फिप्टीन, तो फिप्टीन का multiple होगा, फिप्टीन के मैंने लिख दिया, LCM का multiple होगा, यहां पे मान लेते हैं कि के times कर दीते हैं, फिप्टीन के plus two होगा, उसके अंदर, ठीक है, तो फिप्टीन के plus two की form में इन में से जो भी number हो, वही आपका क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, यहां, लेकिन अब हमें यह भी देखना है, largest three digit number पूछा है, यह चारो के चारो three digit के हैं, तो इन में से जो largest होगा, जो इस form में होगा, वह इसका answer होगा, ठीक है, और अगर मुझे यह ना दिया हो, तो मैं कैसे करणा, तो देखिए, यहां तो options है, उनके हिसाब से चलना होगा, आपने ना दिया हो, तो हमें सबसे पहले देखना होगा, three digit का largest number क्या है, 999 है, हम इसको 15 से divide करेंगे, 15 से divide करो, आपके पा 9 आ गया, हमें तो remainder कितना चीए, हमें remainder चीए 2, तो 2 remainder लाने के लिए हमें इस number में से 7 कम और करने होगे, तभी तो यहां हमारे पास 2 remainder आएगा, तो मुझे 2 लाने के लिए इधर से 7 कम कर देने, 999 में से 7 कम करो, 992 answer होगा, यह इसका answer है, जब भी आपको इस तरह के questions दे, अ पे, remainder आए 2, तो मैं बोलना हूँ, smallest number चीए ना तुम, smallest number के लिए आप भी आप क्या करोगे, देखो, LCM है 15, तो 15K प्लस 2 फोर में नमबर चीए, 3 digits का smallest number जो है, वो 100 है, 100 को आप 15 से डिवाइड करो, कितना हैगा, 15 टाइम 6, यह हो गया, 90, 15 टाइम 6 कितना हो गया, 90, अब बच यह मेरे पास 10, 10 बच गया, 10 अपॉन 15, यह है अपने पास, लेकिन मुझे रिमेंटर 2 चीए, 10 तो चीए नहीं, तो मैं क्या करूँ, इसके अंदर कुछ एड करना पड़ेगा, मुझे ताकि और डिवाइड चला दे, तो क्या मैं, देखो, 10 तो है मेरे पास, अगर 7 औ और होता मेरे पास एड, तो अपने पास अंसर आजाता, कैसे, आप इसमें 7 और एड खरी, तो आपके पास क्या हो जाएगा, यहां पे, प्लस 7 यहां पी हो गया, 17 हो गया, तो 6 प्लस 17 अपॉन 15 इसको डिवाइड करो गया, तो एक बार फिर चला दाएगा, 7 प्लस 2 15 यहां पे 2 रिमेंडर आ गया, क्योंकि हमें 2 रिमेंडर चाहिए, तो smallest 3 डिजिट नंबर, जिसको की 3 और 5 से डिवाइड करने पे रिमेंडर 2 बचता है, वो होगा, 107, ठीक है, तो इस तरह हम लोग निकाल सकते हैं, चलिए, नेक्स्ट क्वेशन देखते हैं, यह दिया, एक गुड़ स्ट्रेंड, 350 मिटर लॉंग, पासेश तुरू एट टरनल ओफ लेंथ, 1250 मिटर इन 80 सेकेंड, एक गुड़ स्ट्रेंड है, जो की 350 मिटर लेंथ की है, एल इसको पास करने में इसको टाइम कितना लग रहा है, एक्ती सेकेंड लग रहे है, वाट इस पीड़ जैसे मांदो यह है आपकी ट्रेंड, और यह ट्रेंड यहां से अंटर कर देए, तो इस ट्रेंड को एक्च्वल में कितनी लेंथ पार करनी पड़ेगी, आप यह बताईगी इस ट्रेंड को पार करने का मतलब क्या है, इस ट्रेंड को पार करनी का मतलब है, कि यह ट्रेंड क तो इतनी डिस्टेंस चली है यह से कि लेंद बाधा to this यहां से यह किसकी लेंद यह चाहूरा 1250 प्लस 303 सोफ सांथ कितना हो गया 1300 प्लस 306 मिटर दिस्टेन्स कितनी है ट्रेन की 1600 मिटर चलके गई है और कितने चताइम में आ एक्टी सेकिन्द में तो हमें पता है कि स्पीड क्या होती है स्पीड होती है आपकी डिस्टेन्स अपोन टाइम यहां से आप इसको सब्सक्राइब तो 20 मिटर पर सेकेंड यह नहीं तो जब भी आंसर आपको किलो मिटर पर आवर में दियो हैं इसको आपको करना है तो आप क्या करोगी इसको 18 by 5 से multiply कर दोगे बाद से डिवाइट करो इसको तो यहां पे किलोमेटर पर आवर में convert कर रहे हैं हम लोग इसको ठीक है किलोमेटर पर आवर में convert करने के लिए किलोमेटर पर आवर में दे रखा है आपको इसको मिट्र पर सेकिंड में convert करना है तो इसको फाइव बाइटिंग से मिल्टिप्लाइ कर दो आंसर आजाएगा आपको 20 मिट्री पर सेकिंड में आया होगा आपको चलिए नेक्स्ट परसन देखते हैं सिक्स नंबर परसन सिक्स नंबर परसन क्या कह रहा है में वाट इस दमोड ऑप गिवन डेटा तेको मोड क्या होता है इसको जान देजी हो जाएगा वोड हो जाएगा maximum frequency अच्छा एक सवाल यह सकता है किसर अगर दो नंबर है कोई जिनकी equal number of times frequency है तो क्या होगा तो उसके दो मोड होंगे देखिए जैसे मालो आपको मैंने क्यों 3 4 5 6 4 5 आप यहां पे देखिए 4 भी दो बार आ रहा है और 5 भी क्या रहा है दो तो इसके दो मोड है दो मोड है कौन-कौन 4 & 5 अच्छा लेकिन सारे नंबर equal time साधा है तो कोई मोड नहीं होगा most important बात है आपके मोड के लिए अगर सारे नंबर equal time आजा है जैसे मैं लिख दू 1 2 3 4 5 मैंने पांच नंबर लिखे हैं सारे एक एक बार आ रहे हैं तो इसका कोई मोड नहीं है तो इसका मोड क्या होगा कोई साभी नहीं होगा इस बात को आप ज्यान पे रख लेना कि अगर सारे नंबर equal times repeat हो रहे हैं चाहिए सारे नंबर दस दस बार रिपीट हो रहे हैं कोई मोड नहीं होगा अगर वो सारे इक और टाइम सा रहे हैं किक है तो चलिए यहां पर हम देखते है कि इसका मोड क्य तो यहां पर मोड कितने हो जाएगा इसका साथ हो जाएगा अज़ा आपको एक चीज और पता होगी मोड मीन और मोड मीन और मीडियन इन तिनों में एक रिलेशन होता है मोड इस इक्वल टू पूट था थ्री मीडियन माइनस टू मीन यह रिलेशन आप द्यान हो रखना मोड इस इपूर थी मीडियन माइनस टू टाइप सो में यह रिलेशन होता है उसको याद रखना यह भी काम आता है चलिए नेक्स्ट पॉर्सन देखते हैं पॉर्सन नमबर सेवन के स्टार्ट सब बिजनस विद सेटी फाइफ थाउजन एंड पीजोंस तो बिजनस फाइव मन्थ लेटर विद एन इंवेस्टमेंट ऑफ एटी थाउजन आफ्टर वन ये अर्म आफ्टर वन ये अर्न कि यहां अपने को क्या दिया है कि एन एक बिजनस टार्ट किया है कि 75,000 रुपी के साथ और बी ने बिजनस को जो इन किया पांस महिने के बाद ठीक है और बी ने इंवेस्टमेंट कितना किया 80,000 आफ्टर वन ये उन्होंने प्रोफित इतना मिला है तो फाइंड शेयर करना है तो थे इंवेस्टमेंट है किप़ा है कितने वन क्या वर करना हूँरो किया रहे वितों कि इनकल रहें हम i कते वन कदम रहें हं वह्ला जय क्शू पांस मेल फिकला रहें है अब और बाध मन्त रहें है साथ मन्त zelf संट्यों सेंग क्या हो हम इनको डिरेक्ट ब्रिप्लाइए हम इनका रेशियो लेगे क्योंकि प्रोफित जो है न वह तो फाइनली इनके रेशियो में जाएगा टोटल इंवेस्टमेंट के रेशियो में तो देख सकता है मुझो थर से 3 0 इदर से यह कैंसल आउट हो जाएगे अब अभी भी कट र यह तीन हो जाएगा पूर यहां पर हो जाएगा चाहर तो यह हो गया 15 टाइम्स 345 रेशियो यह पर ट्वैंट हो जाए यह इन दोनों का इन्हें का इन्वेस्ट्मेंट का रेशियो 45 डवंट्यों में अब प्रोफिट बोला है मैं अब से का से क्या होगा देखो दोनों का रिश्यों दे दिया तो एका से अगर 45 है तो दोनों का मिला के कितना है 5 प्लस 8 हो गया मेरे पास 13 1 केरी फोरवड और यहां पे 6 और 1773 टाइमस अब मैं इससे किस से क्योंकि टोटल प्रोफिट तो अपना एक्चुल में था कितना फोर लैक्ट थाउजेंट यह टोटल प्रोफिट था हमारे हिसाब से यह वाला रिश्यों इसको आप सौल करोगे तो आपके पास आंसर आजाएंगे एक आजाएगा वैल्यू और फिर डी का भी आजाएगा एक वैल्यू आजाए तो टोटल में से सब्ट्रेट कर देना वह बीका वैल्यू आजाएगा तो आए होप कि यह कोसन आपको इस तरह समझने आए ध्यान रखना जब भी इस तरह जिए वा हो कि ए और बी ने एक बीजनेसे स्टार्ट किया चाहि कितने लोग दिवे होंगे तो हम उन सब को ऊस्तर लिकले मालो ए है और चिए है टोटल इंवेश्टमेंट पहले हम निकालेगे हां तो उसके लिए क्या करेंगे माले तो इस ने इसने इस्टी इन्वेश्ट तो वह कर दो X1 T1 X1 T1 और यहां पर X2 T2 और यह हो गया X3 T3 आप इनका रेशियो ले ले लेंगे हम simplified ratio मालब रेशियो आगया 2 ratio 3 ratio 4 इसका क्या मतलब वहा कि जो टोटल investment हुआ है वो इन तिनों ने 2 ratio 3 ratio 4 में दिया है और जो profit होगा न वह भी तो investment के ratio में दिया दाएगा आप ध्यान रखो profit is directly proportional to investment आप जितना ज्यादा investment करोगे आपको उसी रेशियो में profit मिलेगा ठीक है तो ध्यान रखने है चीज चलिए next question हम लोग करते है question no.8 if two LED TVs and one mobile phone cost 31,000 देखे दो LED TV है और एक mobile phone है जो कि हमें cost पढ़ रही है 31,000 में वाइल टू mobile phones दो mobile phone और एक LED TV आपको इसकी cost कितनी पढ़ रही है 35,000 आपको इसकी cost तो मुझे है पूछा इसने कहा value of one mobile phone अब इसको है ना सब की अपनी approach होती है और जिस तरह से आपकी calculation speed है उस तरह करिए बाकि इसको हम यह भी कर सकते हैं दो यहाँ 2L plus M है यहाँ L plus 2M है तो मैं क्या करता हूं इसके अंदर मैं इन दोनों equation को add कर दूंगा तो 3 common आज़का तो 12 और L यहाँ तो 3L होगा और यहां भी 3L हो तो 3 common आगया तो यहाँ L plus M आया मेरे पास is equal to इन दोनों का sum कितना होगा तो 66,000 हो 3 से divide कर दोगे आप इसको तो यह कितना अधाइगा 22,000 L plus M की value है हम से पूझा किसका था 1 mobile का मतलब mobile की value चीए आप एक बाद बताइए यह क्या है L plus 2M है मतलब क्या हम इसको लिख सकते है L plus M plus M is equal to 35,000 यह सब आपको आपको अपनी दिमागी calculation करना है इस तरह आपकी अपनी speed होना चीए L plus M की value कितना है 22,000 इसकी value है 22,000 अब यह 22,000 इदर जाके subtract हो जाएगा तो कितना बज़ जाएगा 13,000 वह आपका answer है एक्चुल में यह equations क्या है ध्यान रखो कि अगर आपको ऐसे दे रखा हो कि A X plus B A X plus B Y is equal to something more than K1 फिर आपको यहां पर दे रखा हो B X plus A Y is equal to K2 और आप से X और Y दोनों की value पूछे न तो इसका सबसे best possible way होता है कि आप इन दोनों equation को एक बार add करोगे तो यहां देखो आपके पास क्या एगा A plus B times X और यहां भी क्या आएगा A plus B times Y is equal to K1 plus K2 एक बार आप इनको subtract कर लोगे अब A plus B दोनों में common है common लेके divide कर दो दो तो X plus Y की value आजाएगी और जब आप इनको subtract करोगे तो आपके पास इस तरह आएगा कुछ A minus B into X plus A B minus A into Y is equal to K1 minus K2 आप इसमें से minus पॉफल होगे यहां से तो अंदर A minus B बनेगा फिर common लेके divide कर दो और दोनों equation को solve करके easily इसलिए आप X or Y की value निकान सकते हैं चले next question देखते हैं question number 9 in the four digit number 463 Y is divisible by 7 then what is the value of Y कि 7 का है ना कोई एक fix rule नहीं होता लोग अपने अपने इसाप से trick मेरे हिसाप से इस question को solve करने का best तरीका यह है कि आप देखो answers है ना 6 4 3 और 5 इसी तरह है कुछ आप डिवाइड करो 7 से आप डिवाइड करो answer आजाएगा 7 से डिवाइड करो देखो 46 को डिवाइड करोगे तो 6 टाइम चला जाएगा 4 बच जाएगा फिर 4 और 3 आगा 43 फिर दिवाइड करोगे तो एक remainder आया 1 एक डिजिट का नंबर है तो आप क्या वैल्यू लोगे यहां पर देखो होना चाहिए थी की विलीटी के लिए क्ना रूल है तो जितने डिजिट से अउन सब का सम उन सब का सम जो है वह से दिवाइड होना है देख़्कर लाइट कर Jersey एनअ मालली बिवाइड DW हो रहा है तो four का divisibility rule यहां पर ओलग हो गया next question हम लोग अच्छा इसका एक चीज और देखते हैं just a second तो देखेंड अब हम लोग discuss करते हैं four चाहिए क्या है कि लास्ट का जो डिजिट है तो नंबर पांच से डिवाइड होना चाहिए से डिवाइड होना चाहिए तब जाके हम सिक्स से डिवाइड करते हैं सेवन के लिए लोग इसकी अलगने ट्रिक्स बनाते हैं और यह अगर पूछा भी जाएगा तो इस तरह एक एजी कॉर्शन देगा आपको एट के लिए क्या है एट के लिए बैसिकली तीन डिजिट जो ह को एक जिडिवाइड है 9 का क्या रूल है 9 का रूल है कि सम ऑप डिजिट जो है कोई भी नमबर है उसके डिजिट सम नाइन से भाइड होना चाहिए एन का आपको पता है कि लास्ट में झीरो होना चीए 11 के लिए क्या है तो देखे एक नंबर बता हूं आपको मानलीजे सब्सक्राइब कर दो इसमें से सब्सक्राइब अगर यह डिफ्रेंट्स है तो आपका नंबर 11 से डिविजिबल हो जाएगा जैसे मान लीजे में आपके चाहिए 1331 आप देखें यहां पे क्या है और नंबर पे और प्लेस पे दो नंबर रहा वन और त्री इन दोनका सम हो गय एक्ट्र में 11 का क्यूब होता है तो चलिए इस तरह आप उनके प्रैक्टिस करेंगे तो ओर क्लारिटी है जाओ नेक्स्ट प्रसंट प्रिजम और पिरामीड के बेस सेम है और उनकी हाइट भी क्या है सेम है तो हमें बताना है उनके वोल्यूम का रिश्यों क्या होगा आप इस चीज़ को अच्छे जान लीजे कि प्रिजम है अगर उसका वोल्यूम व है तो हमें पता है कि पिरामीड का वोल्यूम क्या होगा या पिरामीड का वोल्यूम होगा वगटाओ प्रिजम का वॉल्यूम व यहा página 1 अप पॉन 3 टाइंस वूम इसा की ऑपर उसके डै पेका नहीं जार हो कि टाइम ले जाएगा बस आप यह चीज तो ध्यान रखिए कि प्रिस्म और पिरामिट के वोल्यूम में क्या होगा जैसे प्रिस्म कभी है तो यह होगा वी बाई थ्री तो हम लोग यहां पे क्लिर्ली रेख सकते हैं वी वी कैंसल आउग वन रेशियो बाई 3 मत ना तो शीलेंडर पिरामीड ना ही आपका कौन के वडिर्व पिरामिड की इन डूम के वोल्यूमः का यहां पर कारव सेफ है दोनों के अंदर है चलिए अब हम क्वेसर नमर 11 पर आते हैं तो यहां पर क्या लिखावा दिखावा 0.73 मल्टिप्लाइड है प्लस का साहिन है 0.33 टाइमस मल्टिप्लाइड है और दिनॉमिनेटर में 0.7 का स्क्वाइर माइनस 0.7 टाइमस प्लस ऐगको एसकोड है क्या है कुछ इक इस तरह से लिखा आए टाइमस आघामस थांस आते बी त्लस फ्क त्लस बिई श्कुर्याइड श्कुर्याइग है ओर किष्ए मेरेयली प्लस अब देम स्थी ए块 अलीक डिनाएटному कैस क्या है एक डिनामस एक अब इसी के साथ आप एक आइडेंटिटीटी और नोट कर लीजिए aq-bq यह क्या होता है यह होता है a-b times a2 plus ab plus b2 ज्यान रिखना है चीज़ और होता है जो most important है और यह generally ऐसे सी पूछता भी है अगर आपको यह लिखा हुआ भी ले aq plus bq plus cq is equal to 3abc यह वाली चीज़ का possible है यह वाला relation का possible है यह इतना possible है जब या तो a is equal to b is equal to c हो या फिर आपके पास a plus b plus c equal to 0 हो ऐसा q क्योंकि मैं आपको एक चीज़ बताओ aq plus bq plus cq minus 3abc इसका formula होता है इसके 3 form होते हैं न a की form यहां पर लिखना होगी a plus b plus c into a square plus b square plus c square minus a b minus bc और minus a c अब आप देखिए अगर a plus b plus c 0 हो जाएगा तो यह complete क्या हो जाएगा 0 तो आपके पास मिलेगा aq plus bq plus cq minus 3abc equal to 0 तो aq plus bq plus cq क्या हो जाएगी 3abc यह पूछता है आम से फो लेके इसकी value बताओ और इन दोनों में से एक relation कहीं ना कहीं आपको देख जाएगा तो आप डिरेक्ट लिख देना 3abc हो जाएगा अब यह वाला relation हमें कहाते मिलेगा तो यह इसके अंदर मिलेगा यहां a equal to b equal to c मैं इसकी फॉर्मा भी नहीं निक्राओ एक जगह भी नहीं अपने पास यहां लेकिन फिर भी अगर आप देखना चाहो तो ऐसे हो सकती है चलिए अब इसको मैं modify करता हूं इसको हम modify करते हैं basically और modify किस तरह करता है हम लोग इसके अंदर आप add करोगे और subtract करोगे क्या add करोगे साब क्या subtract करोगे पहले result देख लो अंदर क्या बनेगा a minus b whole square plus b minus c whole square plus c minus a whole square अब एक चीज़ देखिए अगर मैं अच्छा यहां पर इस form में लाने के लिए मैं add or subtract करें जोट नहीं है इस form में लाने के लिए तो आप पूरे expression को 2 से multiply कर दो और 2 से divide करोगे तो यहां पर two a square plus two b square plus two c square minus two a b minus two b c minus two a c बनेगा फिर आप उनको जैसे a minus b whole square बना सकते हो b minus c whole square बना सकते हो c minus a whole square बना सकते हो और divide by आपके पास यह two a यह form बनेगा अच्छा बताइए अगर a equal to b equal to c होता तो यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 यह भी 0 इस कोशन है sin theta plus cosec theta whole square और यहां पर है cos theta plus sec theta whole square इसकी वाली बोल रहें हमें निकालने के लिए तो basically हमें करना क्या है आप पहले ही square open कर दो ज्यादा easy रहेगा sin theta साइन थीटा प्लस cosec theta का all square क्या होगा sin square theta plus cosec square theta plus two times sin theta into cosec theta इसी तरह आगे का बनेगा 4 square theta plus sec square theta plus two times cos theta into sec theta अब आप बताइए मुझे क्या यह दों को कट जाएंगे sin into cosec आपस में cos into sec बेंगे sin square plus cos square और किया है तो यहां पर कितना आए फॉर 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 यहां पर यहां हो गया अब यह क्या में पास स्क्राइए को सब्सक्राइए प्लस 40 स्क्राइड थीटा से क्या लिख होगे one plus ten square theta तो दिखें प्लस दो च्छे और एक साथ 7 प्लस 10 स्क्वार्ड थीटा प्लस 40 स्क्वार्ड थीटा कौन से उप्शन में है उप्शन नमबर वन में यहां पर मैं आपको दो तिन आइडेंटिटी बता देता हूं वह आपको याद रखने हैं जैसे अभी एक तो हमें यूज की कि 1 प्लस 10 स् 21 is equal to क्या होता है सेटी स्क्वार्यथिटा है अचाह सब क्या होगा तो हमें सेटीटा मैंइस 10 स्क्वार्यस क्या होगाल ये एक्शन में लिखाता है सप्वार मैंनेस 20 क्या हम इसको लिख सकते हैं सेटीटाब्र सफ प्लस १य टेन थीता तो आम इसे क्तिता मांइसल या संक है प्लस प्लस टेन थीता इनमें से किसी को एधा डिनॉमिंदौसलिकर इसे था सकता हूं involved कि सेरी घ्ला माइनिस टेन थीटा यहां आ जाएगा इधर क्या का अगर आपको तो यह कह दें स्थिटा प्रस myself 1 जो सब्सक् distillation देख सकते हैं कि होगा वन भाई 3 मतलब इन दोनों में से किसी एक की वैल्यू दे आप दूसरे की वैल्यू भी का होगी यह वाला लेकिए तो आप क्या करोगे एक प्लस 10 दे रखा है एक माइनस 10 यहां लिख सकते हो इन दोनी इकवेशन को सब्ट्रेक्ट कर दोगे तो एक से होता है सेम इन दोन में भी बनेगा ट्राइ करना इसको तो चलिए एक क्वेशन और देखते हैं आगे बाला भी नेक्स्ट अभी अपना क्या है वीच अप फॉलोविंग नंबर इस डिविजिबल बाई 11 का अभी हमने देखा था कि और प्लेसे पे जो नंबर है उनके सम में सब्सक्राइब करो और फिर जो नंबर आए उसको डिवाइड कर दो है उनसे चलो देखते हैं जिसे आंसर 3 दे रखा तो मैं 3 को ही ट्राइ करते बता हुता हूं तो और प्लेसे फिर 5 1 3 और 1 दिखावा है 5 प्लस 1 6 प्लस 3 9 9 प्लस 1 10 minus even प्लेसे फिर 2 प्लस 4 6 6 प्लस 4 10 10-10 0 होता है, 0 होता है सबसे है तो आपके पास यमांसर वह जाहेगा इस कॉर्शन इसी तरह वाटी प्संद की में खिल लेए बाकिन क्योग्रामसил कर्दिभर कजी मस्दशड विस 24 डा veterans कोस्टिंग रूपी 42 पर केजी सो देर में भी गेन ऑफ 12 पर सेलिंग दमीक्चर 8 रूपी 56 तो देखे इस तरह के क्वेस्टन को मिक्चर एलिगेशन से हम लोग करेंगे तो और आसाम होंगे कैसे यह क्या बूल रहा है में कि 60 रूपी पर केजी वाले जो राइस हैं एक राइ ?. टो रूपी पर केजी अब हमें यह नहीं पता कि पहले वाले का हमनें कितना केजी लिया है तो महांन हतने एकस केजी लिया होगा और दूसरे वाले का इनोंने दिया già है 24 ट्रू प्र्य कितना है मिक्षर का 56 इसका क्या मतलब वा कि 112 रुपी की प्राइज जो वैल्यू है दे रखिया हमें वो दिरेखिया 56 समझे इस बात को यह क्या बोलना चाहरो मैं जैसे मार लीजे कि उसका कोस्ट प्राइज था यहां पर हमारे पास सेंट राइस निकाल लेते हैं तो फिप्टी इसक्स की वैल्यू है हन्डरेट से मुटिप्लय कर दिया तो 50 रूपी पर केजी इसकी कोस्ट प्राइस हो गई, मिक्सर की ठीक है, अकले टाइप बन की कोस्ट प्राइस 60 थी, दूसरे की 42, मिक्सर की कोस्ट प्राइस कितनी होगी 50, अब मिक्सर एलिजेसन यह कहता है कि दोन का डिफरेंस निकालो, 60-50 कितना होगा, 10, यहां से इन दो 50-42 कितना हो गया, 50-42 हो गया, 50-42 हो गया, तो इसमें से सब्टैक करेंगे, इधर 60 बढ़ा था तो इसमें से कर दिया, अब आप एक चीज गोर करिए, यहां पर इन दोन का रिशियो कितना आगया, 8 और 10 आए न, यह अगर आप ध्यान रखना, अगर आपको प्राइस दे र इसको बोलतो, TP, Total Price is equal to Price per kg times quantity, तो Price और Quantity दोनों यहां पर क्या होंगे, Indirectly Proportional होंगे, अगर यह Total Price fix कर दिया दाए, यह होगा न, ठीक है, तो अगर Price दे रखा हो, तो लास्ट में जो रेशियो आएगा, वो आएगा, Quantity दा, Simplified Ratio कितना आया, 4 Ratio, 5, अब आप देखिया, 5 की value कितनी दे रखी, 24, क्योंकि actual में 24 kg था, हमारे पास ratio आया, 5, 5 की value दे रखी है, 24, तो 4 की value क्या हो जाएगी, जो 4 की value होगी, वो X की value हो जाएगी, ठीक है, तो 5 की value आपको दे रखी है, 24, तो 4 की value हम निकाल सकते है, 24 divided by 5 into 4, 24 times 4, 96 divided by 5, यह कितना हो जाएगा, 1, 1046, 19. 15.2 kg और यह इसका answer है, ठीक है, ऐसे हम इसको निकाल सकते है, चले question number 15 देखते है, question number 15 में क्या कहरा हमें, it is given that triangle ABC is congruent to triangle PQR, देखिए, order बहुत matter करता है, अगर दो triangle congruent है, तो किस order में congruent हो बहुत matter करता है, तो ABC congruent PQR से, AB की value 5 है, angle B 40 degree है, angle A 80 degree है, तो इनमें से कौन सा clue है options में से, तो हम देखेंगे, देखो, दो triangle congruent है, तो उनकी CPCT से हम लोग बोल सकते है, corresponding parts of congruent triangle CPCT, इससे हम लोग बोल सकते है, कि अगर AB 5 है, तो PQ भी कितना होगा, 5 ही होगा, क्यों, देखो AB के corresponding side क्या है, PQ है, angle B 40 है, देखिए, B बीच में है, तो QB कितना होगा, QB 40 degree होग अगर angle A जो है, आपका 80 degree है, यह रहा A, तो P कितना होगा, P भी होगा 80 degree, अब आप देखिए, C कितना हो जाएगा, C R के equal है, तो आप उज़े यह बताए, 80 प्लस 40 कितना होगा, 120, तो बस गया कितना, 60 degree, तो R की value 60, आप देख लीजे कि कौन सी सीच दे रखिए, option 1 हमारा मे the coordinates of the points, where the graph cut the coordinate axis, देखिए, दो coordinate axis होते हैं, अपने बास Cartesian system, या फिर rectangular system में, Cartesian system बोल दो, या rectangular, अब यह क्या होते हैं, देखो, वह ही जो हम लोग देखते हैं, x-axis और y-axis नहाते हैं, या x-axis या y-axis है, अगर हमें किसी point की location बतानी हो, तो हम coordinate geometry में, जिस system का use करते हैं, जन हो इहां, तो इसी के Cartesian system में, दो axis होते हैं, x-axis और y-axis, इनहीं को coordinate axis बोला दाता है, तो हमें बोलना है, यह graph जो है, इस coordinate axis को, मतलब x-axis और y-axis को कहां intersect करता है, तो पहले आप equation देखिए, क्या है, 57x-19y is equal to 399, अगर यह x-axis को cut करेगा, तो हमें बता है, x-axis के उपर y-coordinate ह इसा 0 होगा, तो आप इसमें y 0 put कर दो, तो 57x is equal to 399 आएगा, आपको x की value निकाल नहींगे, क्या किया, मैंने y को 0 put कर दिया, यहां, x की value बताइए, यहां से क्या आएगी, यहां से x की value 7 आएगी, आप divide करेंगे तो, तो x की value 7 आने का मतलब x-axis को कहां cut किया, 7,0 पी, आप इसमें x 0 put करेंगे, तो minus 19 y is equal to 399, देखिए, 19 से divide करो, दोनों साइड, minus 19 से, तो y is equal to, कितना आएगा, negative of, 19 times 2 is equal to, 38, 1 बज़ गया, फिर 19 हुआ, यहां पर बना आएगा, मतलब x 0, तो y negative 21, और y 0 तो 7x, x is equal to 7, तो देखिए, इसी में हमें match हो रहा ही, आपको यहां देखिए, हमें यह पता है कि, अगर कोई line x-axis को cut कर रही है, तो y coordinate उसका क्या होगा, 0 होगा हमें साब, और अगर y axis को cut कर रही है, तो x 0 होगा, मतलब यहां पर x, 0 coordinate है, तो यहां 0, y coordinate है, अब मैं आप से एक चीज़र पूछ रहा हूं, अगर आपको कोई यह कह देए, y is equal to 3x plus 2, एक line की equation है, बताइए, इसकी slope क्या होगी, तो slope होगी, इसकी 3, ध्यान रखना, अगर y का coefficient 1 है, प्लस का 1, और equal में लिखा होगा है, जो भी बचा होगा, मतलब कुछ भी x में और constant में जो भी value दे रखी, यहां, वो अगर equal के दूसरी साइट लिखी होगी है, तो slope ज आपका होगा y का coefficient 1, बनाव बाकी सब चीज़ों को दूसरी साइट लेदाओ, तो मैं यहां लिख सकता हूँ, 2y is equal to, 3x इधर गयार negative, 3x negative, 3 दूसरी साइट लिए, प्लस का 3 होगी है, दो से डिवाइड कर दो, पूरे equation को, तो यहां पर अधागा negative 3 by 2x plus 3 by 2, अब आप दे होते हैं, तो यह line y axis को plus 3 by 2 पर cut करेंगी, ठीक है, किसी भी line का slope intercept form में अगर equation लिखा होगा, तो इस तरह होगा y is equal to mx plus c, brought it, अच्छा, एक चीज़ मैं यहां पर और बताना चाहंगा, जो कि mode की property है, जनरली कोई हमसे पूछ लेता है इस तरह, कि y is equal to, आपको लिख दिया mode x, बताएं, इस line का graph बनाई है, वह ऐसे बोल देगा, तो देखें, इसके दो graph बनेगी, y is equal to, यह x अगर positive number होगा, मतलब x greater than 0 हुआ, तो सिधा ही हम लिख देंगे y is equal to x line होगी, और y is equal to x line है कैसी line है, जो origin से pass होगी, और दोनों axis से equal angle बनाते होगी, equal angle पे inclined होगी, यहां से pass होगी origin से, दूसरा, अगर यह x less than 0 है, तो y is equal to equation बनेगी negative x, y is equal to क्या बनेगा, यहां पर negative x बनेगा, अच्छा, मैं एक चीज़ आप से दाना चाला हूँ, यह जो graph मैंने बढ़ाया किया, यह सही है, तो मैं कमा, बिल्कुल भी सही नहीं है, क्यों नहीं है, देखें, y y is equal to x का अगर graph बूशता तो यह सही है, लेकिन इसने कहा, y is equal to x, अगर x greater than 0 है, जैसे मैं origin से नीचे गया, तो इधर तो देखें, x की negative value बनेगी, तो क्या यह graph सही हुआ, बिल्कुल भी नहीं सही हुआ, इसका मतलब, यह graph सिर्फ यहां तक applicable है, इसके आगे यह नहीं applicable है, ठीक है, यह वाला graph नहीं है, यहां पर आप देखेंगे, हम x less than 0 है, तो कुन्छा graph बनेगा, x अगर less than 0 है, तो हमारा graph बनेगा y equal to negative x, y equal to negative x कुन्छा हो गया, यह वाला, त्यूंकि आप एक चीज़ देखें, आप यह x की value पूट करेंगे minus 1, तो y के हो जागा minus into minus 1, plus 1 हो y की value पूट करो minus 2, sorry, x की value पूट करो minus 2, तो y की value क्या हो जागी, minus minus plus 2, तो यह वाला complete graph है, y is equal to negative x का, यह graph कब है, जब x greater than 0 हो, यह graph कब है, जब x less than 0 हो, तो complete graph of y is equal to negative x, यह वाला होगा, ठीक है, चलो अब यह आगे बढ़ते हैं, हाँ, find the average of the following sets of numbers, देखें, इन numbers का हमें average बताना है, तो basically, यह सारे numbers, पहले हम देको दो तरीके से हम इसका average निखाल सकते, एक तो एक in general method है, तो कि यह data ज्यादा नहीं है, तो हम इनका sum करके, तो number of data से divide कर देगे, average क्या होगा, यहाँ पे इसका average होगा, total sum of the data divided by number of the data, यह एक basic method होगा, अगर हम variation से इसको निकालना चाहें, कि एक particular number हम मान लें, कि मान लेते हैं कि हमने कोई भी in में से generally हम choose कर सकते हैं, अपनी मर्दी से कुछ और भी ले सकते हैं, मान लो मैं लेना चाहोगा, मैं option देखूंगा, पहले कि options में 557, 56, 50 और इस तरह है, तो मैं मान ले यह minus 7 है, मतलब कम है ना 700 से, तो negative 7, यह भी कम है, तो कुछ कम होगा, यह ज्यादा है, तो plus में तो भी value ज्यादा है, 176, ऐसे करके इन सब variations का sum करेंगे, divide by total number of data, यहां पर यह चीज मुझे feasible नहीं लग रही है, क्यों नहीं लग रही है, तो data कम है यहां, और इन में variation कापी ज्यादा दिखे जाएगा आपने को, इसे अचा है कि हम इन सब को sum करके, number of data से divide करतें, तो total sum कर लेंगे, आप इन सब को add कर लेंगे, ऐसे रखे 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 add कर लेंगे, आप इनको 3 plus 6, 9, 9 plus 6, 15 plus 2, in this way you can add all these numbers, and then divide the number of data, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, divide it by 9, so मैं यहां यहां नह 32, 40, यहां पे दे दिया 25, और यह आपको दे देगा 20, और मालो यह है 27, अब आप से पुझराए कि बताए इसका average क्या होगा, या बोल दे mean क्या होगा यहां, तो मैं क्या करूंगा, आप add करके भी कर सकते हैं, लेकिन यहां पे यह भी easy पढ़ जाएगा, अगर हम इन सब data म 35, यहां पे 40, फिर से दे दिया, यह दे देगा 36, यहां पे दे दिया 38, और भी data दे दिया मालो, तो आप क्या करेंगे, हम इनके बीच में से ही कोई एक data उठा लेगे, और उसको assume mean माल लेगे, उसको मुझे दिख रहा है कि जो भी mean आएगा न, वो around 30 to 40 के बीच में आने व 15 कम है, यह 5 ज्यादा है, यह 15 कम है, यह 15, sorry, यह कितना कम था, 10, यह 15 कम है, यह 13 कम है, यह कुछ भी कम ज्यादा नहीं है, यह अपना 5 ज्यादा है, और यह 1 ज्यादा है, और यहां कितना है, 3 ज्यादा है, अब मैं इन सब variation जो अपना रहा है न, यहां पे, deviation जिसको बोल र उनका संग करना है तो नेगेटिव नंबर के लिए अड़ कर लो नेगेटिव 7 नेगेटिव 3 10 15 और 25 40 53 53 हमारा नेगेटिव में आया अब हम पोजिटिव आलेको आड़ कर लेंगे 5 और यहां 5 10 और यहां पे 11 और 3 14 यहां पे अड़ करती है आप पोजिटिव डिवाइड वा यहां पे 39 नेगेटिव में आया इसको डिवाइड कर तो 11 से तो मेरे पास जो मीन आएगा वा जाएगा एप्रोक्स 35-3.54 एप्रोक्स तो हम इसको सब्ट्रेक करके निकाल सकते हैं तो आंसर लग वग 30.46 सम्तिंग आएगा वह अपना आंसर वाजाएगा ऐसे भी कर सकते है चलिया नेक्स्टसरो क्रें । सब्सक्राइब नेक्स्ट क्या स्मक्साइब पास छो में अपने पास ऐसे ओनने है इससको राइट राइट बूलने का मतलब क्या हूआ कि इसका टॉप और वोटम है उन दोनकर सेंटर एक स्ट्रेट ब्लाने से आएंगे और पन्लीयी ऊचिक होगी यहां पर किसी भी तरह का विएशन नहीं होना चिए यह स्थाहन investor से तो सफेज्च होना चिए इसकाव जानी है इसका तो इसके 2 вый 3 चाला जान लो इसका कर्व सर्फेस यह वाला कर्व सर्फेस यह होता है curve surface area two pi r times h इसका जो total surface area अब total surface area का मतलब समझे area of total surfaces इसका meaning यह होता है total surface area means area of total surfaces तो total surface कितने है एक तो यह curve surface है दूसरा यहाँ पर अपने zeigen अपने पास circular plates जैसा है और यहाँ पर भी एक circular plate है तो मेरे पास तीन surface हैं दो circular plates हैं tomar democr ajust सेफ है तो सर्कुलर प्लेट का एरिया टू पाई आरी स्क्वाइर होगा कर और सर्फेस का एरिया टू पाई हाई है इसको हम लिख सकते हैं टू पाई हार कॉमन लेके ब्रेकेट में आर प्लस एच वोल्यूम क्या होता है दिखिए जब भी कोई सिमेट्रिक सेफ होना जिसका पेस और टॉप सेम जैसे हो और हो बीच में से भी स्वेट्रिक हो completely तो उसका वोल्यूम होता है बेस एरिया इसका क्या है पयाँर क्या है यह हैच तो यह कि जब आप यहां पे गाझ पी करिए ए धो लिए पाई की एहां पर 3.14 लेनी है उसugenie erklते है इसकी 10 तो 10 पाई ख्या 100, height 20, multiply करके आप लिखेंगे तो 6280 cm2 answer आजाएगा, sorry, volume निकाल रहेते, यहां cm2, यहां cm2, यहां cm2, तो cm3 answer आजाएगा, चलिए next question देखते हैं, next मी क्या बोल रहा है, the median of set of 11 distinct observations is 72.73.2, if each of the largest, 5 observations of the set is increased by 3, then the median of the new set, यह एक अच्छा question है, इसके बार में हम बहुत detail में देखेंगे, दो तीन चीज़े, अब देखें, 11 data है अपने पास, set of 11 distinct observations, अलग अलग, जैसे A, A1 हो गया, A2 हो गया, A3 हो गया, A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10, और A11, अब median क्या होती है, जो median होता है, जो हमारे बिल्कुल 20 का number होता है, अब 20 का number कैसे, यह जो data मैंने लिखे हैं, यह सारे ascending या descending order में है, ascending order मतलब A1 सबसे चोटा है, फिर उससे बढ़ा A2, फिर A3, और A11 सबसे बढ़ा, descending का मतलब हो गया, A1 सबसे बढ़ा, फिर उससे चोटा है 2, उससे चोटा है 3, and so on, A11 is the smallest number of these 11 data, अब यहां पर मुझे यह देखना है, कि ascending, descending order में arrange करने के बाग, total number of data कितने है, median निकालने के लिए, median होता है, अगर मेरे पास discrete data हो, मतलब ऐसे अलग-अलग value दी वह हो, class interval ना दी वह हो, तो मैं देखना, total number of data कितने है, total number of data यहां पर odd है, तो odd number कितने है, 11 है, 11 में 1 add कर दो, divide by 2 कर दो, 11 plus 1 होगया, 12, 12 by 2 होगया, 6, 6th number का जो data है, वो उसकी median होगी, तो 6th number का data यहां पर, A6 है अपने पास, यह इसकी median है, 6th number का जो data है, वो है इसकी median, अच्छा, अगर E1 number of data होते, तो क्या होता, मान लो कि अपने पास data होते 10, तो median कैसे निकालते हैं हम लोग, median निकालने के लिए पहले तो 10 by 2 करते, 10 by 2 होगया, 10 by 2 plus 11 नमबर और इन दोनों नमबर को, जो भी 10 by 2 नमबर होता, ओ 10 by 2 plus 11 नमबर होता, उन दोनों का सम कर के 2 से dv, 10 by 2 है निप फिप्ट नमबर, A5, 10 by 2 plus 1, 6th number, A6, हम इनका सम कर के हम divide कर देते 2 से, इनका सम कर के हम 2 से divide कर देते इसको, तो जो भी value आईगी वो median होगी अच्छा लेकिन यहां पर हमें क्या discuss करना हमें variation के बारे में पुछा है कि अगर data change कर दिए दाएं तो क्या होगा हम एक चीज़ जानना चाहरा हूं आपसे median 11 data 11 data है अपने पास यह 73.2 11 data है और वो यह कह रहा है कि largest five observations तो largest five observations कौन से है यह a6 के उपर कुछ फरक पड़ेगा क्या a6 तो six number पे रहने वाला है मालो आपके आपने यह 75 होता यह 76 था यह 77 और यह 78 और यह 79 अब आपने इन 5 data में कुछ भी add किया हो क्या इन सब पे कुछ फरक पड़ा गया नहीं पड़ा यह पांच अभी भी बड़े हैं इससे चाहिए यह आपस में इंट्रचेंज हो जाए मालो आप इसमें 10 एड़ कर दो इसमें 2 एड़ करो यह आपस में इंट्रचेंज हो जाएंगे लेकिन मीडियन पर कोई फरक नहीं पड़ेगा कि मीडियन होता है जो सबसे बीच में वेल्यू होती है वह वाली लेकिन अगर मैं आपसे पूछू कि अगर मैं इन सब डेटाओं में कुछ चेंज कर दे था अचा मानके चलिए कि यह डेटा कुछ इस तरह होते हैं जैसे 73.2 अपने 73, 72, 71 और 70 ऐसे लिख दो और एक नमबर और लिख देते हैं 69 यह आपर देखें आगे वाले डेटा में कुछ भी एड़ करेंगे तो मीडियन पर कोई असर नहीं होने वाला लेकिन अगर मैं इस डेटा में एड़ करूगा कुछ तो मीडियन पर असर हो सकता है कैसे हो सकता है माली जे कि मैं इस डेटा के अंदर एड़ कर देता हूँ 0.5 तो मैं इसमें 0.5 एड़ करूगा तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 73.5 यह हो जाएगा 72.5 यह 71.5 यह 70.5 यह 69.5 तो यह वाला डेटा कितना था 73.2 अब आप मुझे यह बतागे 73.5 इससे बढ़ा है क्य तो यह तो order change दाएगा यह वाला इधर आ जाएगा यह आगे किसक जाएगा अब median यह बन जाएगी लेकिन ऐसा हमेशा हो जरूरी है क्या नहीं मालों में इसमें 0.1 एड़ कर रहा होता तो तो इस order पे कोई फरक नहीं पड़ता और median फिर भी यही रहती इसका मतलब यह है कि median से छोटे जो data है उनमें अगर आप कुछ add करोगे तो इस median के उपर असर पड़ भी सकता है और नहीं भी पड़ सकता लेकिन median से बड़ी जो data है उनमें कुछ भी add करो इसमें कोई effect नहीं पड़ेगा अब अगर मैं बोलू कुछ subject कर दिया जाए तो तो चीज़े कुछ और ह होंगी तब हम क्या बोलेंगे कि अगर median से जो छोटे data है इन डेटाओं में से अगर आप कुछ subject करेंगे तो median पे कोई असर नहीं होगा ये अनफेक्टेड रहेगी लेकिन अगर median से बड़े डेटाओं में से आप कुछ subtract कर दोगे तो median change भी हो सकती है क्या पता आपने जैस जाएगी लेकिन अगर मालों आपने इसमें से 0.5 भी घटाया होता तो भी ये सारे वेल्यू इससे बड़े होते तो unchanged रहती है यहां तो कुछ भी हो सकता था I hope ये concept समझ में आया होगा चलिए next question देखते है question number 20 20 number question में क्या बला जा रहा है रजनीस borrowed 1500 from a bank and repaired the entire amount with interest in two equal annual installments 1500 1500 रुपी उसने उदार लिये है और वो पूरी amount को दो equal annual installments में देता है two equal annual installments the first installment being paid a year later after रजनीस borrowed from the bank if the rate of interest was 40% per annum rate of interest कितनी है 40% per annum compounded annually compound interest ये वाला जो पैसा लिया लिया है वो compound interest पी लिया गया है then what was the value of each installment paid by रजनीस तो रजनीस ने हर एक installment कितने की पेक की है तो देखे इस तरह के questions को करने का तरीका rate कितनी है 40% आप इसको fraction में convert कर लो तो क्या होगा 40 upon 100 या एका 2 by 5 इसका क्या मतलब है असा समझे देखे अगर आपने पांच रुपे किसी से उधार लिये हैं तो आपको 2 रुपे interest देना होगा ठीक है अगर आपने पांच रुपे उधार लिये तो दो रुपे interest देना होगा तो आपने compounded annually है तो हम क्या करेंगे जैसे यह तो होगी first installment की दूसरे year के लिए या दूसरे installment के लिए क्या होगा इसका square कर दो 5 का square और इधर 7 का भी square हो जाएगा मालों तीन होते तो यहां 5 का cube फिर 7 का cube करते हैं अब उसने कहा कि दो इंस्टॉल्मेंट सेम है मतलब जो amount पे कर रहे है दो इंस्टॉल्मेंट में वह equal है लेकिन मेरे पास यहां पहले वाले में तो 7 है या 7 का square है तो मैं क्या करूंगा इसको 7 से multiply कर दूगा पूरे को ताकि यह amount same हो जाए अब ऐसा करने से क्या होगा देखो यह हो गया 35 और यह हो गया 25 तो total principle कितना होगा 35 plus 25 यह मेरे पास होग इसके coding आ रहा है 60 रूपी तो 60 रूपे की कीमत कितनी है 1500 और मुझे तो एक installment की value बतानी है तो एक installment की value इतनी तिक 49 49 की value बतानी है 1500 divided by 60 times 49 यह 10 से 10 cancel out 6 से cut करो इसको यह आ जाएगा 25 25 times 49 जबाब करोगे तो 1225 answer आ जाएगा इस तरह हम इन सब questions को solve करते हैं चले next question देखते हैं P क्यों आर ऐसी है cyclic quadrilateral if angle P is 3 times of angle R and S is 4 times of Q then the sum of R plus S देखे cyclic quadrilateral क्या होता है एक ऐसा quadrilateral जिसके चारू vertex किसी circle पे हो एक circle पे हो एक ऐसा quadrilateral जिसके चारू vertex कहा हो एक circle पे हो angle P is 3 times of angle R अगर यह angle R X है तो angle P कितना है 3X है अचा है इसकी condition क्या है देखे अगर कोई quadrilateral cycle quadrilateral है तो उसके opposite angles का sum हमेशा 180 degree होता है opposite angles का sum क्या होता 180 तो X plus 3X X plus 3X is equal to 180 4X is equal to 180 तो X is equal to 45 degree यहां से value आगी हाँ जी दूसरा इस भी क्या दिया angle S is 4 times of Q अगर यह Q जो है Y है तो यह है 4Y मतलब मेरे पास यह भी दिया हुआ है कि 4Y plus Y मतलब 5Y is equal to 180 तो Y is equal to 36 degree जिया गया उसने मेरे से पुछा S plus R यह S है 4Y और R है X तो 4Y 4 times 36 यह कितना हो जाएगा 4 times 36 अगर मैं करूंगा तो 24 to carry 4 but 144 plus 45 नोनों का sum करने पर 189 degree आ गया जो कि अपना answer है चले next question देखते हैं यहां दिया वाइस question में if one of the interior angles of a regular polygon देकि यह question मेरा गलत हुआ है और यह गलत इसलिए हो गया कि मैंने इस पर टिक कर दिया ओके देखते हैं if one of the interior angles of a regular polygon is 15 by 16 times of one of the interior angles of a regular देखा गया थिक है then find the number of diagonals of the polygon यह question इस type के question class 8 में पूछे जाते हैं जो अपनी NCRT class 8 की उसी से यह question उठाये गया है इस तरह यह जो concept है देखे होता क्या है कि interior angle of a regular polygon कोई regular polygon है अपने पास यह दो concept में लिखूँगा किसी regular polygon का interior angle अगर हमें निकालना हो interior angle of a regular polygon तो उसका formula है फॉर्मूला क्या है n-2 times 180 divided by n मतलब उस polygon में जितनी number of sides हैं उसमें से 2 कम करके 180 से multiply कर दो 180 degree से और divide by n कर दो each interior angle आजाएगा और each exterior angle कैसे निकलेगा each exterior angle each exterior angle का formula होता है 360 degree divided by n जहां रखना किसी भी तरह का polygon हो उसके exterior angles का sum हमेशा 360 degree होता है चाहिए कितने ही sides का हो चाहिए वो triangle हो चाहिए वो quadrilateral हो pentagon हो hexa और hefta-octa-nona-deka चाहिए कुछ भी हो उसके exterior angles का sum 360 degree होगा और क्योंकि यह regular polygon है each exterior angle of a regular polygon यहां पे regular polygon आएगा तो उसका हर एक exterior angle भी equal होगा इसलिए हम 360 degree को number of side से divide करके निकाल सकते हैं अच्छा तीसरा formula होता है number of diagonals number of diagonals देखे number of diagonals का direct formula होता है n-3 n-3 by just a second n-3 by 2 yes n-3 by 2 यह formula होता है और यह कैसे निकलता है basically इसमे pnc लगती है nc2 minus n करके हम यह निकालते हैं इसका क्या मतलग भा कि अगर किसी polygon में n number of sides हैं और हमें एक diagonal draw करना है माल लीजी जैसे इस तरह कोई polygon हो माल लो कुछ भी एक diagonal draw करना है तो हमें उस यहां पे n vertex भी तो है n number of sides है तो कोई भी 2 vertex हमें choose करने है तो nc2 कर लिया 2 vertex choose करने से मेरे पास क्या होगा एक line बनेगी लेकिन आप एक चीज़ और देखिए जैसे माल लो यह a vertex over b है अगर मैं a or b choose करता हूं तो यह तो diagonal नहीं बना यह तो क्या बनगी side बन गई तो यह भी तो include होगी ना nc2 में इसलिए मुझे total number of sides इसमें से subtract करनी परती है जैसे यह एक side होगी लेकिन यह diagonal होगया जैसे इधर भी तो एक side होजाती तो मैंने n subtract यहां कर दिया यही से formula बना n n-3 by 2 number of diagonals के लिए अब इस question की बात करते है one of the interior angles of a regular polygon is 15 by 16 times of one of the interior angles of a regular decagon एक regular decagon के एक interior angle का 15 by 16 times है कौन किसी regular polygon का एक interior angle find the number of diagonals चलिए देखते हैं तो माल लेते हैं उसका interior angle है theta वो क्या है 15 by 16 times of what each regular each interior angle of regular decagon अब regular decagon का हमें interior angle तो निकालना होगा तो वो निकालते हैं direct यहां से भी निकाल सकते हैं या फिर exterior angle निकालके 180 में से subtract कर दो तो यहां से निकाल लेते हैं 10 minus 2 10 minus 2 8 into 180 degree divided by 10 चलिए यह cancel out 8 से cut करो यह 2 फिर यहां से cut करो यह 9 फिर 10 times 9 is equal to 135 degree यह मेरे पास आगया each interior angle किसका उस regular polygon का अचा interior angle यह आगया तो exterior angle क्या है तो आपको 180 minus 135 करो गया तो 45 degree आगया exterior angle तो मैं आपसे कुछू number of sides बताओ तो देखो यहां पे exterior angle कैसे निकालते थे 360 को number of sides से divide करके तो exterior angle अगर दे रखा हो और sides पूछ ले तो इसको divide कर दो तो n is equal to कितना आजाएगा यहां से यहां मेरे पास आजाएगा 8 आजाएगा number of sides कितनी होगी 8 होगी ठीक है उसने पुछा था number of diagonals तो इस formula में पुट कर दो diagonals is equal to 8 into 8 minus 3 मतलब 5 divide by 2 तो यह आपके पास आगे 20 diagonals यह answer था और यह कोई नहीं यह गलत हो गया था यह है इस answer चलिए आप आगे बढ़ते हैं question number 23 इसमें क्या दिया है a sum triple itself in 9 years at simple interest find the rate of interest पा रहना देखिए पहले मापको basic approach बताता हूँ कोई sum था जिसको उमने P बोल दिया वो क्या हो रहा है triple हो जा रहा है मतलब 3P हो जा रहा है कितने टाइम में 9 years में 9 साल में triple हो जा रहा है हमें पुछा rate of interest बताओ आप बताओ नो साल में इसमें interest कितना लगा simple interest simple interest देखो P था 3P हो गया तो कितना लग गया 2P इसको है न direct भी करते हैं लेकिन में अभी आपको approach बता रहा हूं direct को आप कहीं से भी सीख सकते हो लेकिन approach देखो इसमें कि basically यह हो क्या रहा है तो simple interest कितना यहां पर 2P है और मुझे बताना है rate of interest time कितना 9 साल है rate of interest के लिए simple interest is equal to क्या होता है principle into rate into time divided by 100 देखो P से P cancel out 100 into 2 क्या हो गया 200 यह 9 निचे आगया यहां पर is equal to R हो गया अब लोग direct कैसे करते हैं इसको direct करने का मतलब ही है यह देखे P से 3P हुआ तो interest कितना लगा 2P मतलब 2 times interest लगया यह नहीं 200 हो गया interest एक तरह से हम लेकें मतलब rate बोल सकते हूं 200 times 200 percentage बोल रेट को और कितने साल के लिए है 9 साल के लिए तो एक साल की rate हम यहां से लिकाल सकते हैं मैं फिर बोलना हूं direct कैसे करते हैं P से कितना हुआ 3P simple interest कितना लगा 2P तो 2P लगने का मतलब क्या हो गया 200% हो गया चले next question करते हैं A person can hit a target 5 times अचा एक सेकेंड इसमें एक चीज और अगर compound interest भी चीज़े हो रही होती तब क्या हो था देखे compound interest वाला भी concept में आपको यहां बता लिता हूं मालीजे कोई आपको यह मुले कि कोई principle था वो तीन साल में खुद का 8 times हो गया कोई principle था वो तीन साल में खुद का 8 times हो गया compound interest पे तो हमें बतानी यहां पे rate आप मुझे बताए amount is equal to क्या होता है वो होता है P times 1 plus r upon 100 raise to power P compound interest में amount कितनी हो गई 8 P आपने लिखा 8 P is equal to P plus 1 plus r upon 100 raise to power time कितना था 3 है देखे P से पिकट गया 8 is equal to कितना था यहां पे यह जो लिखावा इसको x बोल देते है xq तो x की value कितनी आजएगी 2 x की value कितनी आजएगी 2 यह 2 क्या है इस x की value और x क्या था 1 plus r by 100 is equal to 2 1 subtract हो जाएगा इदर जाके r by 100 is equal to 1 बचेगा r is equal to कितना आजएगा 100% आजएगा मतलब rate of interest कितनी है 100% अब यह तो मैंने यहां पे method समझा दिया अगर हमें exam में direct करना हो जैसे लोग बोलते है 100 tricks, 100 tricks actual में यह process ही होते हैं जिनके हम यह 5 steps क्या कर देते हैं avoid कर देते हैं और last step पे चले जाते हैं 100 trick भी देख लिए so-called 100 trick अब हो क्या रहा देखिए compound interest में जब भी हमें यह चीज़े दी हुई हो तो हम क्या करेंगे तीन साल के लिए 8P तो हम ले लेंगे यह 8 times हो रहा है इसका cube root लोगे क्योंकि 3 साल के लिए दिया हुआ है cube root लोगे तो एक साल के लिए आदाएगा तो 1 year के लिए कितना हो गया P से 2P अब आप मुझे ज़ल्दी से बताएगे एक साल के लिए तो compound interest और simple interest दोन भी क्या होते है same होते है तो P से 2P हो गया इसका मतलब क्या होगा interest कितना लगा है P मतलब rate कितनी है 100% 100% rate लगी है और एक साल की बात कर रहे थे तो divide करने कोई ज़रूत ही निया 100% answer आजा था हम यह होती है सोट ऐसे मालो यह दिया होता कि 27 times हो गया 27 times होने का मतलब गया मालो 3 साल ही दिया होता तो एक साल में कितना होता compound interest rate 3P हो जाता तो rate of interest निकाल नहीं हमें interest कितना लगया 2P मतलब 200% लग गया एक साल में यह rate of interest है इसने निकाल लेते हैं चलिए आगे बढ़ते है question number 24 a person can hit a target 5 times देखो यह question नहीं बहुत से लोगों ने गलत किया था और अगर किसीने probability अच्छे से पड़ी होगी 12 में तो वो इस question को within 10 seconds कर सकता था a person can hit a target 5 times out of 8 shots okay if he fires 10 shots what is the probability that he will hit the target twice 10 में से उसको 2 बार उसको hitting करना है अब आप एक ची देखिए वो आदमी अगर 8 shot निकालता है तो उसमें से 5 times वो उसको hit कर देता है target को 3 times hit नहीं करता तो मैं आपसे पूछूं कि उसकी success rate कितनी है तो आप यह कहोंगे कि success rate है उसकी 5 times out of 8 times right तो यह उसकी success की probability है ठीक है अगर वो 8 times shot करता है तो 5 बार जीता है तो यह क्या उसकी success की probability है लेकिन यह 8 shots के लिए लेकिन अब वो कर क्या रहा है तो मैं क्या करोगा इसका सीधा सा formula होता है total hit है 10 10 में से आपको कितनी बार hit कराना है 10c2 success की probability कितनी है 5 by 8 अब success कितनी बार चीए 2 बार तो 5 by 8 की power 2 और बाकी times क्या बाकी time failure करवा दोसको तो बचा कितना 3 by 8 यह कितनी बार है 8 times क्योंकि हमने 10 sorts किया है हमें दो बार success दिये 8 times क्या होगा फिल इसकी value निकालो यह आएगा अब 10c2 क्या होगा 10 times 9 divide by 2 times 1 यहां पर उपर क्या होगा 5 raise to power 2 3 raise to power 8 और denominator में 8 raise to power 2 यहां से 8 raise to power 8 यहां से 8 raise to power 10 अब आप एक्छी देखिए 2 से cut करो यह कितना बनेगा 5 25 25 times 5 times 9 दब आप इनको multiply करोगे तो आपके पास आएगा 1 1 2 5 times 3 raise to power 8 divide by 8 raise to power 10 और यह मैंने 10c2 कैसे निकाला तो आप एक से जान लीजे ncr जो होता है ncr होता है factorial n divided by n minus r factorial into r factorial तो जैसे 10c2 निकाला था तो 10 factorial divided by 10 minus 2 यानी 8 factorial into r मतलब 2 factorial अब इस 10 को क्या लिख सकते हैं 10 into 9 into 8 factorial क्योंकि आगे क्या होगा 8,7,6,5,4,3,2,1 इस तरह है और नीचे भी 8 factorial है into 2 factorial यह 8 factorial कट गे 10 times 9 divided by 2 यह था आपके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं question number 25 if 20% of a plus b is equal to 30% of a minus b then what percentage of b is equal to a देखे 20% of a plus b किसके equal है 30% of a minus b के तो पहले तो a और b में relation निकालो यहां से percent दोनुतरफ है multiply में तो यह थो हट जाएगा percent दोनुतरफ से यह 00 cancel out मतलब यहां से आया 2a plus 2b is equal to 3a minus 3b इस negative 3b को इदर ले आओ तो 2b plus 3b हो जाएगा 5b 2a को दूसरे साइड ले जाएगा 3a minus 2a हो जाएगा a a ratio b कितना आएगा a ratio b इदर 5 बचा बाता 5 ratio 1 मतलब यह की वहले 5 बतो b की बनना है चलिए अब क्या बोला है then what percentage of b is equal to a b का कितना percent a है तो आप खुद ही बताए percent में convert करने के लिए 100 से multiply कर दो उपकर नीचे अगर b 100 है तो b को मतलब b से a निकानने के लिए में क्या करना कड़ेगा 5 से multiply करना कड़ेगा 500 percentage आज गुना है ना इस काई तो यह क्या हो जाएगा 500 percentage है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं यह question दिया है 2 raise to power x plus 3 raise to power y is equal to 17 और फिर हमें लिख्या दिया है 2 raise to power x plus 2 minus 3 raise to power y plus 1 is equal to 5 है तो मुझे बताए कि x की value क्या है और y की value क्या है चलिए इसको मान लेते हैं यह P तो P plus यह है Q देखो वैसे तो यह direct option से हो जाएगा question exam नहीं इतना नहीं करने option से ही observe कर ले लेकिन method बताजिता हूं option से कैसे करेंगे 17 आ रहा है अब देखो P positive है 3 भी positive है तो हमें यह तो clear पता है कि x और y जो है वो यहाँ पे positive integer की आएंगे क्यों आएंगे क्योंकि 17 तभी आ सकते हैं अगर x negative number होता तो यह denominator में चलादा था 2 और fraction answer आ ना होता है तो पी नहीं आ रहा है और वैसे options भी देख सकते हो और x और y की value वह ज़्यादा बड़ी आ भी नहीं सकती तो आप options से इसको match करा सकते हैं अगर यहां process भी देख लिए 2 raise to power x को मैंने P बोल दिया 3 raise to power y को मैंने Q बोल दिया P plus Q 17 है यहां पर 2 raise to power x plus 2 है क्या इसको हमें लिख सकते हैं 2 raise to power 2 into 2 raise to power x माइनस इसको हमें लिख सकते हैं 3 raise to power 1 into 3 raise to power y is equal to 5 तो यह क्या है 4 into P तो मैंने इसको लिख दिया 4P माइनस यह हो गया 3Q is equal to 5 आप मुझे elimination या substitution को एक method use करके P और Q की जोगी खानी है मैं इस पूरी equation को 3 से multiply कर दो क्योंकि यहां पर Q का coefficient को negative 3 है तो यहां 3P plus 3Q is equal to 51 इन दोन equation को add करने के यह eliminate हो जाएगा 7P is equal to 56 आप 7 से divide करोगे इसको P is equal to 8 और P क्या था? 2 raise to power x तो यहां से 2 अब हम लोग यहां क्या दे सकते हैं? 2 raise to power x is equal to 2 raise to power 3 base same है तो x की value क्या आईगी? 3 3 यहां भी था यहां भी था अभी और देख लेते हैं देखें P की value 8 आई को यहां रख देते हैं तो Q की value कितने अधा है कि 9 को Q क्या था? 3 raise to power x is equal to 3 raise to power 2 तो x is equal to, y is equal to यह y था sorry तो y की value 2 आगी यह x की value यह concept actual में इसमें यूज हुआ है बाकि आप option से भी शिकर सकते हैं चलिए next question देखते हैं working for 10 hours per day 6 men can build a wall in certain number of days ठीक है कितने hour daily काम कर रहे हैं वो 10 hours कितने लोग 6 men by working for how many hours in certain number of days मा लेते हैं D days में उन्होंने किया working for how many hours or minutes per day can 12 men यहां पे hour निकालने हैं अपमें को H बोल दिया उसको और 12 men है है build the wall in the same days मतलब day वही है D1 तो actual में होता क्या है कि MDH यह formula आपको यूज करना होता है M1 D1 H1 is equal to M2 D2 H2 divide by work 1 और यहां पे भी अगर same work है ठीक है नहीं तो अगर कुछ और अलग work होता तो W2 कर देते हैं चलो यह ऐसे यह बादिए यह बादिए यहां पे तो work same है M का मतलब man हो गया यह days हो गया यह hours हो गया इस तरह चलता है तो पहले वाले में 6 men है number of days D R कितने है 10 work तो same भी है नीचे कुछ divide करने जो बतनी है दोने जगर same work है दूसरे वाले में कितने है 12 number of days वही है और number of hours आपको नहीं खाने है तो देखे B C D cancel out 6 से कट करो यह 2 2 से कट करो यह 5 तो H की वाली कितने आगी 5 hours 5 से गंटे में यह कर लेगे चले 28th number question In a trapezium A B C D A B and D C are parallel to each other with a perpendicular distance of 8 meter between them also A D is equal to B C is equal to 10 and A B which is 15 meter is less than D C चले इसको बना देते हैं पर ले यह अपने पास एक trapezium है और यह अच्छली आइसोसिलर्स टरपीजियम है इसको थोड़ा और से यह बनाते है आइसोसिलर्स ने सा देखे अब देखे यह A B यह C और यह D A B की लेंद कितनी है 15 meter और D C के लेंद अभी हम नहीं पता इनके बीच के पर्पेंडिकुलर डिस्टेंस उने दी है कितनी? 8 meter A D equal to BC 10 है यह A D और BC equal है 10 meter और यह भी 10 meter हमसे पूछा है पैरी मिट्र ओक trapezium पैरी मिट्र के लिए यह को तीन साइड तो है मेरे पास यह triplet है चलो इधर भी देखो यह भी क्या है? 8 है और सामने hypotenuse 10 है तो यह भी क्या होगा? 6 meter अब आप देखे एक rectangle नहीं बन गया चाहिए यह भी 90 90 है तो rectangle की opposite sides equal है तो यह भी कतनी होगा? 15 meter आप आप डारेक्टली बता दीजे कि इसका perimeter क्या होगा? 15 15 plus 15 30 30 plus 12 42 42 plus 20 62 option number 1 चली अगला पॉसन एट अट ग्लेरेंच सेल एशोप कीपर गिवस 45% डिसकाउंट इसकाउंट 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 प्रूपी 3.30 दूरिं देखे यहाँ CP है यहाँ है SP और यह है आपका मार्ट प्राइस और इस प्रेस्टों मेंने कितने रुपभा पे किया है? 3.30 ठीक है वोट इसकाउंट कितना दिया गया? 45% इसकाउंट कि गया ज़्याद दा हमिशा मार्ट प्राइस पे अगर मार्ट प्राइस 100 रुपी होता तो cert का price कितना होता यह होता 55 रूपी क्यों क्यों कि 45% आपने क्या दे दिया discount दे दिया लेकिन actual में selling price है कितना 330 का कितना time है six times तो marked price भी क्या होना च्छी है six times होना च्छी है 600 option number C और आपको एक और फॉर्मूला में बता दू cost price और marked price का ratio जो होता है वो तह 100- discount percent divide by 100 plus profit percent cost price और mark price में यह relation याद रखना काम आता है next question देखते हैं जो कि अपना last question है इसका if a quote theta plus b cosec theta is equal to p और यहाँ पे दिया b quote theta plus a cosec theta is equal to q तो p square minus q square आपको बताना है देखिए इसको भी उसी तरह करेंगे आप दो गया मालीजी यह क्या है a quote theta को मैंने x बोल दिया a x plus b y is equal to p है और यह क्या है b x plus a y is equal to q है हमें p square minus q square निकालना है जरूरी नहीं है कि आप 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 ऐसे कर रहा हूँ ऐसे करें एक और method आपको बताना है पहले आप क्या कर लें इसको दोनी equation को add कर लीजी अगर आप add करेंगे तो क्या होगा यहाँ पर आदेगा a plus b into x तस a plus b into y is equal to t plus q तो x plus y, x की value मतलब quote theta, right? और यहाँ पर cosec theta is equal to a plus b थो common था तो t plus q divided by a plus b आजाएगा इसी तरह आप एक बार क्या करेंगे? इसको subtract करके कर सकते हैं जैसे मालों में यहाँ subtract करता तो यहाँ भी minus x तो यह क्या बनता? a minus b into x और यहाँ पर b minus a बनता लेकिन फिर मैं उसमें से minus common ले लेता हूँ तो a minus b into y और यहाँ पर p minus q अचा इसको divide ना करके मैं यही पर रख लेता हूँ एक बार यह वाला जो value है multiply कर दूँगा यहाँ क्यों की देख से क्या आरहे? a minus b को मना रहे है यहाँ पर a plus b और okaygga में क्या है? cot theta plus cos theta right और यहाँ पर आया今 the two multiply कर रहे है क्या है? a-b को मना गया है x की value क्या ति? cot theta! और यहाँ minususte cos theta और इधर क्या για? a plus b into a minus b देखे लिए P square minus Q square देखे A plus B into A minus B क्या होगा A square minus B square यह देखो Cote theta plus Cote theta Cote theta minus Cote theta मतलब क्या हो गया है यह हो गया मेरे पास A square minus B square मतलब Cote square theta minus Cote square theta is equal to P square minus Q square अब आपको मैंने थोरी देर पहले ही एक identity बताई थी वो यह बताई थी Cote square theta minus Cote square theta 1 होता है तो अगर मैं यह लिखूं कि Cote square theta minus Cote square theta तो क्या वो minus 1 होगा क्यों क्यों क्योंकि मैं इस पूरी equation को minus 1 से बटाई करना हूँ तो इसकी value क्या होगी? minus 1 तो यह A square minus B square into minus 1 is equal to P square minus Q square minus अंदर दाएगा तो यह क्या बन जाएगा? B square minus A square is equal to P square minus Q square यह इस question का answer है बाकि आप इसमें value रखे भी कर सकते हैं कि आपने लग दिया Cote theta की value यहाँ पे 90 डिग्री रख तो वीजी हो जाएगा कैसे? Cote theta की value 90 रख होगे तो cos upon sign है तो यह तो 0 होगया तो यहाँ यह कितना आ जाएगा? B तो P is equal to क्या जाएगा? B आ जाएगा और यहाँ पे भी यह क्या जाएगा? 0 तो यहाँ से A is equal to क्या जाएगा? Q यहाँ पे रख दो बस P की value B तो B square minus A square यह है exam point of view से करने क्या तरीखा आप सीधा ही value रख हो theta is equal to 90 degree और यह है आपका एक process की यह कैसे होता है तो exam में आप value रख की ही करना क्योंकि वहाँ आपको किसी को दिखाना नहीं है कि आपको ही कैसे आपका answer आना सी में तो I hope यह session आपको अच्छा लगा होगा कुछ नया भी सीखने को मिला होगा paper overall easy था लेकिन exam में यह easy questions भी हमसे नहीं बनते हैं कि वहाँ पे हम fully concentrate नहीं कर पाते हैं डर रहता exam का exam phobia रहता है लेकिन अगर हम fully prepared रहें basic maths अपनी clear हो तो हम इन सब questions को बहुत easily कर सकते हैं इस शीरीज हमारी continue रहेंगी और मैं कोशीश करूगा कि कुछ और भी अच्छे तरीके से और अच्छे concepts आपको next वीडियो में सिखाऊं तब तक के लिए thank you so much all the best bye bye take care